है गाइस, चलिए आज बनाते हैं tamarind jelly यानी इमली की जेली, जिसे बच्चे बहुत पसंद करते हैं और बच्चों का तो बस नाम है, हम भी अगर इसे घर पर बनाएंगे तो बड़े भी इसे बहुत ही चाव से खाएंगे। ये बहुत ही आसान है और बस तीन इंग्रेडिएंट के साथ बनकर तैयार हो जाती है, जैसे कि चीनी, इमली और एक ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। Tamarind की इस जेली को एक बार बनाकर आप हफ्तों तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, जब भी मन करे तब इसे खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी, लेकिन पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर भी क्लिक करिएगा। और हाँ, रेसिपी के लिए एक लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना है। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ ARCHANA JAIN और the queen of kitchen में आपका स्वागत है। सो देखिए यहाँ पर हमने ली है इमली। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे। इमली को हमें पहले अच्छी तरह से वॉश करना है, मतलब इसे पानी डालकर बहुत ही ज़्यादा रगड़ रगड़ के वॉश ना करें, नहीं तो इसमें जो सत है वो निकल जाएगा। हल्के हल्के हाथों से इसे धो लेंगे ताकि इसमें जो भी कुछ डस्ट या कुछ इम्प्योरिटीज़ हो वो निकल जाए। पानी को ड्रेन कर देंगे जो धुला हुआ था, और साफ पानी डालकर अब इसे छोड़ देते हैं करीबन आधे से एक घंटे के लिए, ताकि ये जो इमली है एकदम अच्छी तरह से भीग जाए। सो देखिए बहुत ही इजीली इसका जो पल्प है निकल रहा है, मतलब अच्छे से भीग गई है। अब हमें क्या करना है, इसे डाल देना है मिक्सी जार में और एकदम फाइन पेस्ट में अब हमें इसे ब्लेंड करना है। तो इसे मिक्सी में डालने से पहले थोड़ा सा श्योर हो जाए कि इसमें जो बीज होते हैं इमली के वो ना हो, नहीं तो आपका जो मिक्सी का जार है वो ख़राब हो सकता है। चलिए अब ये जो पानी है इसे हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, बीच में इसका यूज़ करेंगे इसे ग्राइंड करते समय। देखिए इमली को हमने ग्राइंड कर लिया है, अब इसे डाल देते हैं स्ट्रेनर के अंदर और हमें बस प्योर जो पल्प है वही चाहिए। सब पानी हमने इसे ग्राइंड करते समय यूज़ किया था, जो थोड़ा बचा है उसे मिक्सी जार में डाल देते हैं और इसके साइडों में जो लगा हुआ पल्प है उसे भी निकाल लेंगे और पानी की वजह से आसानी भी होगी इस पल्प को छानने में। सो चलिए अब इसे छान लेते हैं। इसके जो रेशे हैं या जो कुछ भी इम्प्योरिटीज़ होगी वो ऊपर छलनी में रह जाएगी और पूरा प्योर जो पल्प है वो हमें नीचे बाउल में मिलेगा। सो देखिए अब यहाँ पर हमारा पल्प निकल चुका है। तो करीबन एक कप पल्प निकला है। इसके लिए यहाँ पर हमें चाहिए आधा कप चीनी।
इसे रखते हैं थोड़ा सा साइड में। आधा कप चीनी ली है हमने और ये देखिए, ये वही सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जिसकी वजह से ये जो imli है, इसकी जो जेली बनेगी वो बिल्कुल बढ़िया मार्केट जैसी बनेगी। तो ये है अगर अगर पाउडर, ये बिल्कुल वेज है और आपको आसानी से अमेज़ॉन या कहीं पर भी ऑनलाइन मिल जाएगा और ये बिल्कुल सस्ता है, बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। सो देखिए, यहाँ पर हमें लगभग दो टीस्पून चाहिए अगर अगर पाउडर। अगर आपके पास अगर अगर पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर चाइना ग्रास का भी यूज़ कर सकते हैं। सो देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ पानी, इसे मिक्सअप करके साइड में रख देंगे। पानी हमें बिल्कुल एक से दो टेबलस्पून ही इसमें ऐड करना है, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। तो अच्छे से इसे मिक्सअप कर लेते हैं और रख देंगे साइड में। चलिए, अब मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर, फ्लेम ऑन कर दी है और इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप चीनी। और आधा कप चीनी के लिए हमें पानी ऐड करना है वन फोर्थ कप, मतलब जितनी चीनी ली है उससे आधा कप, आधी क्वांटिटी में हमें इसमें पानी ऐड करना है। चीनी को पानी में अच्छे से डिज़ोल्व होने देते हैं और ये जो है बिल्कुल हमें लो फ्लेम पर करना है, नहीं तो चीनी पानी में अच्छी तरह से डिज़ोल्व नहीं होंगी। अब देखिए, चीनी पानी में अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अगर अगर पाउडर और पानी की जो स्लरी हमने तैयार कर कर रखी थी उसे डालने के बाद इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। एक मिनट तक चलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे imli का पल्प और अब इसे हमें हाई फ्लेम पर चलाना है। अब imli का पल्प ऐड करने के बाद करीबन छः से सात मिनट तक हमें इसे कंटिन्यू चलाना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून चाट मसाला और हाफ टी स्पून ऐड करेंगे काला नमक। अब एक बार बढ़िया सा इसे मिक्सअप कर देते हैं और जस्ट एक मिनट तक चलाने के बाद हमारा ये जो मिश्रण है बिल्कुल तैयार हो जाएगा सेट होने के लिए। तो टोटल हमने इसे आठ से नौ मिनट तक कुक किया है। और यहाँ पर इस तरह का मैंने केक मोल्ड लिया है सिलिकॉन का, अगर आपके पास नहीं है तो इस तरह का चॉकलेट मोल्ड भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इस बड़े वाले मोल्ड के अंदर इसे डाल देती हूँ, इससे आसानी भी होगी। इसमें डालने के बाद हमें इसे दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए रखना है। रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाए, फिर बाद में मैंने इसे दो चार घंटों के लिए फ्रिज में भी रखा था। और देखिए बिल्कुल बढ़िया सा अब ये जो जेली है सेट हो गई है। तो अब इसे कर लेते हैं डिमोल्ड। तो बहुत ही सावधान इसे डिमोल्ड करेंगे हम इसे, क्योंकि थोड़ी सी पतली लेयर बनी है इसकी।
और देखिए सिलिकॉन के मोल्ड में बहुत ही आसानी से ये डिमोल्ड हो जाता है। अब चलिए दोस्तों, रेसिपी ख़त्म होने पर है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए और हाँ, इस प्यारी सी रेसिपी के लिए एक कमेंट भी आपको ज़रूर करना है क्योंकि मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। और इसके लिए लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए दोस्तों। तो चलिए अब इसे लगाएंगे कट्स। तो बड़े छोटे साइज़ में जैसा आपको पसंद हो वैसे इसके कट्स लगाइए और बिल्कुल तैयार हो जाएगा आपका ये जो इमली का जेली चॉकलेट है। तो बच्चे इसे बहुत पसंद करेंगे और बच्चे क्या, आप भी इसे ज़रूर पसंद करेंगे। देखिए जेली जो है बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है और अभी तो हमने कुछ ही घंटों के लिए इसे फ्रिज में रखा था। जितनी ज़्यादा फ्रिज में रहेगी उतनी ही अच्छी तरह से सेट होगी। सो देखिए एकदम बढ़िया सा हमारा tamarind का जेली चॉकलेट तैयार है। तो इसे आप ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए फिर से मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय और थैंक्स फॉर वॉचिंग।